काव्या का एक नया प्रोमो आया है जहां पे हमें ये देखने को मिला कि कैसे KAVYA Shubh का साथ देती है और आदि जो कि हर वक्त उसके साथ खड़ा रहता है, हर सिचुएशन में उसके साथ खड़ा रहता है, उसके अगेंस्ट डिसीज़न लेती है। चलिए बताते हैं आपको कि कौन सा डिसीज़न लिया काव्या ने। तो काव्या से जब डायरेक्टर साहब ने ये पूछा कि ये बता दो कि क्या शुभ ठाकुर पे आदि ने पहले भी जानलेवा हमला किया है, तो वहाँ काव्या थोड़ा सा सोचती है, फिर वो कहती है कि जी हाँ। अब ऐसी क्या मजबूरी है कि काव्या पूरा सच नहीं बता रही है कि भाई हमला तो शुभ ने भी किया था, सिर्फ काव्या आ, सिर्फ आदि ने नहीं किया था। लेकिन अब ये बात काव्या को अच्छे से पता है कि कोई तो मजबूरी है काव्या की जिसकी वजह से वो आधा सच बता रही है और वो ये एक्सेप्ट कर रही है कि आदि ने शुभ के ऊपर हमला किया था। और डायरेक्टर साहब कहते हैं अगर आदि प्रधान ने, अधिराज प्रधान ने ये हमला किया है तो उनको इस एकेडमी से सस्पेंड किया जाता है। और फिर इन दोनों का यानी कि आदि और शुभ का Triangle दिखाया जाता है काव्या के साथ। तो अभी आप बताइएगा आपको क्या है कहना, आपको क्या लगता है कि ये क्या सिचुएशन ऐसी हुई होगी जिसके कारण काव्या को आधा सच बोलना पड़ रहा है।